हेलो एवरीवन, स्वागत है आपका इस नई वीडियो में। तो आज की वीडियो में बात करने वाले हैं कि जो आपकी जो नई शिक्षक, नई प्राथमिक शिक्षक भर्ती जो आई है वो कितने पदों पे आई है और उसमें योग्यता यानी कि एजुकेशनल क्वालिफिकेशन कितनी है, चयन प्रक्रिया क्या होगी और परीक्षा तिथि क्या क्या आपको दी गई है, उसके ऊपर हम लोग पूरी डिटेल से बात करेंगे। नहीं बहुत टाइम नहीं लगाता है, बिल्कुल शॉर्ट में बात करेंगे, चीज़ें आपको मोटी मोटी चीज़ समझ में आ जाए। ठीक है, तो आपको जो एक आपने देखा होगा जो नोटिफिकेशन आती है, जब एक प्रॉपर से पूरा एक दस बारह पन्ने का निकल के आता है, बिल्कुल उसको हम लोग पाँच छः पॉइंट पे ही समझ लेंगे, सारी चीज़ें आपकी बिल्कुल क्लियर हो जाएंगे। तो सारे बिंदु हम लोग इसमें चेकआउट कर लेंगे। ठीक है, तो ये जो तीस हज़ार और जो सोलह हज़ार पाँच सौ जो मैंने लिखा है इसमें, इसका मतलब क्या है वो हम पूरी डिटेल से बाद में बात करेंगे। पहले समझते हैं यहाँ पे ऐसे है क्या इसमें। देखो, सबसे पहले हम समझ लेते हैं इसमें एजुकेशनल और जो आपकी क्वालिफिकेशन होगी वो कितनी होगी। समझिएगा यहाँ पे आप फिर वन टू फिफ्थ में सिर्फ बीटीसी और बीएलएड वाले भर सकते हैं। प्राइमरी शिक्षक भर्ती जो आपकी आएगी एक से लेकर पाँच तक अच्छा आप पढ़ाने के लिए, उसमें केवल बीटीसी और बीएलएड वाले भर सकते हैं। जो छः से आठ यानी कि आपका उच्च, ठीक है, उच्च जो शिक्षक भर्ती है उसमें क्या बीएड और ग्रेजुएशन में कितना होना चाहिए, फिफ्टी परसेंट होना चाहिए, उसमें अप्लाई कर सकते हैं। मतलब बीएड वाले जो हैं वो इसमें नहीं अप्लाई कर सकते। ठीक है, यानी कि बीएड वाले एक से पाँच तक नहीं भर सकते हैं, बीएड वाले इसमें भरेंगे। ठीक, अब ऐसे इसका मतलब नहीं बीएड वाले इसमें नहीं भर सकते, इसमें क्या होगा याद रखिएगा, इस वाले में बहुत ज़्यादा वैकेंसी है आपकी, तो चांस आपको बहुत ज़्यादा बन जाते हैं। अब आगे हम लोग बात कर लेते हैं कि इसमें फॉर्म कब से भरे जाएंगे। तो आपके ऑनलाइन जो फॉर्म भरे जाएंगे वो अट्ठारह चार से भरे जाएंगे, कहाँ तक, अट्ठारह पाँच तक भरे जाएंगे। एडमिट कार्ड कब आएगा, एडमिट कार्ड समझ लीजिएगा चौदह सात को एडमिट कार्ड आएगा, यानी कहने का मतलब जुलाई में, चार तीन सात यानी कि तीन महीने के बाद आपका एडमिट आ जाएगा। अब पेपर कब होंगे, तो पेपर तेईस तारीख चौबीस तारीख को होंगे, अब जुलाई वाली, ठीक है, जुलाई के मंथ में यानी कि चौदह को जब एडमिट कार्ड आएगा उसके दस दिन के बाद आपके पेपर हो जाएंगे। पेपर दो शिफ्ट में आपका होगा, दस से बारह बजे एक पेपर होगा, दूसरा पेपर आपका हो जाएगा दो से पाँच हो जाएगा। ठीक है, अब समझते हैं ये भर्ती आई कहाँ से, ये भर्ती आपकी आई है राजस्थान से। ठीक है, तो राजस्थान में आपको पता है बहुत जल्द एक वैकेंसी आपकी कैंसिल हुई थी, उसके बेसिस बोला गया था कि वैकेंसी को बढ़ा के ही आपको दिया जाएगा। तो वैकेंसी आपको राजस्थान से आई है, तो इसमें सिर्फ राजस्थान वाले नहीं भरेंगे, इसमें सभी स्टेट वाले भर सकते हैं। आप किसी भी स्टेट से हैं आप इसमें फॉर्म भर सकते हैं, तो ये सबके लिए बेनिफिट है। ऐसा नहीं आप समझ लीजिएगा ये ये वैकेंसी आपकी स्टेट गवर्नमेंट यानी कि यूपी में है तो यूपी वालों के लिए ही मतलब यूपी की वैकेंसी है, तो थोड़ा सा आपको मेहनत करनी पड़ेगी। तो पेपर का मोड क्या होगा, पेपर का मोड जो आपका यूपी टेट का ही रहता है, यानी कि ऑफलाइन वो सेम वही रहने वाला है। बस याद रखिएगा यहाँ पे सिलेबस क्या होगा, सिलेबस जो आपने सीटेट में पढ़ा है, ठीक है, उसको थोड़ा सा ढंग से पढ़िएगा और राजस्थान का थोड़ा सा मैटर आपको यहाँ पे पढ़ना पड़ेगा। अब थोड़ा सा हम लोग स्टार्टिंग की बात कर लेते हैं। जो आपके जो स्टार्टिंग मैंने बोला था क्या, जो ये तीस हज़ार जो सोलह हज़ार, इसका मतलब क्या है, तो समझिएगा यहाँ पे जो तीस हज़ार आपका दिया गया है, तीस हज़ार में आपके क्या हो जाएंगे, तीस हज़ार में आपके प्राइमरी यानी कि पीआरटी वाले भी होंगे और उसके बाद अपर वाले भी होंगे। यानी कहने का मेरा मतलब ये है कि इसमें आपके एक से पाँच तक वैकेंसी भी है और छः से आठ तक वैकेंसी भी है, ये तीस हज़ार वाले में। और ये सोलह हज़ार पाँच सौ जो वाली वैकेंसी है, इसमें केवल क्या है, इसमें केवल आपके छः से आठ वाले हैं, यानी कि समझिएगा छः से आठ में सोलह हज़ार तो फिक्स्ड है ही है। इसमें समझिएगा इसमें आधी नहीं हम मान के चलते हैं, इसमें दस हज़ार तो हम मान के चल ही रहे हैं कि दस हज़ार तो कम से कम होंगी होंगी, तो छब्बीस हज़ार वैकेंसी छः से आठ वाली है, ठीक है। तो आप बीएड किए हुए हैं तो आपको निराश होने की बिल्कुल ज़रूरत नहीं, बस आप केवल मेहनत करिए, चीज़ें आगे बिल्कुल निकाल लीजिए, बहुत अच्छे चांस है। आप स्टेट गवर्नमेंट यानी कि यूपी में हैं तो यूपी की वैकेंसी का इंतजार मत करिए, आप इसमें मेहनत करिए, चीज़ें निकल आएंगी। अगर कोई दिक्कत आपको लगती है देना बिल्कुल हमसे कांटेक्ट करिएगा। कांटेक्ट मैंने आपको बता रखा किस तरह करना है, मैंने वहाँ पे जीमेल दे रखी है, आप जाके वहाँ देखिएगा अबाउट सेक्शन में, ठीक है, चैनल के, तो वहाँ जीमेल दे रखी है, जीमेल पे आप हमसे कांटेक्ट करिएगा, हम आपके लिए सारी चीज़ें प्रोवाइड कराएंगे जो भी आपको परेशानी होगी। लेकिन बस आपको डट के पढ़ना है, ये आप मान के चलिएगा। तब तक के लिए धन्यवाद। उससे उसके बाद में अगर आप चैनल पर नए हैं, चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लें। आपको पता है इसी तरह हम लेटेस्ट वीडियो आपके लिए लाते रहते हैं। धन्यवाद।